पास में ही बांग्लादेश का जो बॉर्डर है वो है। किस तरह से रहते हैं और कोई दिक्कत होती है आप लोगों को?
नहीं, दिक्कत नहीं होती।
बीएसएफ के लोग जो कहते हैं कि घुसपैठ, उधर के लोग इधर आ जाते हैं, इधर के लोग उधर चले जाते हैं, तस्करी की जाती है, तो इस तरह की समस्याएं हैं यहाँ पे।
इस, इस तरह हम हम लोग तो हम तो जैसे खेती बाड़ी करते हैं, हम लोग उस उस उस, उस किसी भी काम में नहीं जाते।
इधर से आते हैं उधर से जाते हैं?
नहीं जाता है, आता जाता नहीं।
बांग्लादेश में तस्करी होती है?
नहीं नहीं नहीं, बांग्लादेश जाता नहीं।
कोई दिक्कत होती है आप लोगों को यहाँ?
आज सवाल उठता है कि बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हो, बांग्लादेश के होम मिनिस्टर हो, वो ये बात करते हैं कि भारत हमारा दोस्त है, भारत हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, लेकिन दूसरी तरफ बॉर्डर के ऊपर फायरिंग करके बांग्लादेश के नौजवान को, बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड के एहलकार को शहीद कर दिया जाता है। और साथ ही साथ जब चीन के साथ तनाज़ा होता है तो बॉर्डर के ऊपर, बांग्लादेश के बॉर्डर के ऊपर चौकसी बढ़ा दी जाती है, बीएसएफ के जवानों को तैनात कर दिया जाता है। बांग्लादेश से कैसा डर है इनको? बांग्लादेश के खिलाफ जो गुंडागर्दी जारी है भारतीय बीएसएफ की, वो अब मजीद बढ़ती हुई नजर आ रही है। बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर इनको दोस्त कहती है और ये दुश्मन बन के अपना रंग दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। तो आज इसी हवाले से वीडियो है कि भारतीय मीडिया बांग्लादेश के बारे में क्या बयान दे रहा है, क्या बात कर रहा है, तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो शुरू करते हैं जी। वन टू थ्री गो।
एबीपी न्यूज गलवान घाटी में भारत और चीन की सेना के बीच संघर्ष के बाद बांग्लादेश सीमा पर भी चौकसी बढ़ा दी गई है। नॉर्थ 24 परगना से सटे पेट्रापोल बॉर्डर से आपको एबीपी न्यूज संवाददाता प्रकाश सिन्हा की हम ये रिपोर्ट दिखाते हैं।
गलवान घाटी में हुए भारत चीन के बीच संघर्ष के बाद से ही भारत बांग्लादेश सीमा पर बीएसएफ की चौकसी बढ़ा दी गई है। इसी तरह से बीएसएफ के जो जवान हैं चौबीसों घंटे चौकसी बरत रहे हैं, दिन हो या रात चौबीसों घंटे टहलदारी कर रहे हैं, गश्त लगा रहे हैं, चौकसी बरत रहे हैं, कभी स्निफर डॉग लेकर, कभी हाथ में दूरबीन लेकर, ताकि किसी तरह की घुसपैठ ना हो, तस्करी ना हो। इस वक्त हम जयंतीपुर का जो पोस्ट है, जो गेट है, गेट नंबर सत्रह, उस सत्रह नंबर गेट के सामने खड़े हैं और हम देख सकते हैं ये जो है फेंसिंग इलाका है, सिर्फ बीस फीसदी इलाका ही फेंसिंग इलाका है और इसी तरह से कांटे तार जो है वो घेरा हुआ है। सामने हम देख सकते हैं गेट है, गेट में सत्रह नंबर गेट एक सौ अट्ठावन नंबर बटालियन जो है बीएसएफ के बटालियन के जवान यहाँ तैनात रहते हैं और सुबह छह बजे ये जो ताला लटक रहा है, इस ताले को खोला जाता है और भारत की तरफ से जो लोग हैं, गांव के लोग हैं, उस तरफ जाते हैं। ये जो फेंसिंग तार है उसकी तरफ 100 मीटर दूरी तक भारत का इलाका है और उसके बाद का जो 100 मीटर है वो बांग्लादेश का इलाका है, यानी कि नो मैंस लैंड। रोजाना लोग सुबह छह बजे छह बजे यहाँ से जाते हैं और चूंकि खेती करने के लिए जाते हैं, दिन भर खेती करते हैं और तीन चार घंटे में फिर वापस लौट आते हैं। तो कुल मिलाकर चौबीसों घंटे बीएसएफ के बीएसएफ के जवान जो हैं वो गश्त लगा रहे हैं। फेंसिंग एक बहुत बड़ी समस्या है, चूंकि 80 फीसदी इलाका जो है वो फेंस नहीं है। पास में ही बांग्लादेश का जो बॉर्डर है वो है। किस तरह से रहते हैं और कोई दिक्कत होती है आप लोगों को?
नहीं, दिक्कत नहीं होती।
दिक्कत नहीं होती है,
हम लोग शांति से रहते हैं।
शांति से रहते हैं। एक बात बताइए, बहुत सारी जगह है ये जो तार है फेंसिंग किया हुआ है वहां नहीं है, खुला बॉर्डर है, तो इससे बीएसएफ के लोग जो कहते हैं कि घुसपैठ, उधर के लोग इधर आ जाते हैं, इधर के लोग उधर चले जाते हैं, तस्करी की जाती है, तो इस तरह की समस्याएं हैं यहाँ पे।
इस, इस तरह हम हम लोग तो हम तो जैसे खेती बाड़ी करते हैं हम लोग उस उस उस, उस किसी भी काम में नहीं जाते।
जो लोग करते हैं ऐसी समस्याएं हैं ना यहाँ।
उन लोगों को पता है हम लोग तो नहीं करते।
गांव के सज्जन हैं जो यहाँ काम कर रहे हैं, उनसे बात करें। दादा, आ, आप जो ये कर रहे हैं क्या कर रहे हैं?
ये खरीद करके बिक्री कर देगा।
भेज देंगे। अच्छा ये बात बताइए, ये जो हम फेंसिंग देख रहे हैं आपके पीछे, हर जगह तो फेंसिंग नहीं है, खुला बॉर्डर है, तो लोग इधर से आते हैं उधर से जाते हैं?
नहीं जाता है ना, आता जाता नहीं।
आता जाता नहीं है, काम करने के लिए जाते हैं।
यहाँ काम कर लेके जाता है खेती में।
अच्छा, और त, मतलब कुछ सामान भी इधर से आता जाता है,
नहीं नहीं नहीं, छावन जाता नहीं।
तस्करी होती है,
दस कड़ी मतलब
मतलब इधर से सामान उधर भेजा जाता है।
नहीं नहीं,
गाय, गाय तस्करी।
एमनी ये, ये देखा जो खाद माद ले जाता है, जमीन में देता है।
अच्छा, गाय को भेजा जाता है उस तरफ,
गाय बलद हाँ जाता है टुकटाक वो खेती के वो खाने वाला घास खिला के।
गोरू। बांग्लादेश में तस्करी होती है,
नहीं नहीं नहीं, बांग्लादेश जाता नहीं।
कोई दिक्कत होती है आप लोगों को यहाँ?
नहीं।
गलवान घाटी में चीनी सेना से संघर्ष के बाद से ही इस इलाके में चौकसी बढ़ा दी गई है। बीएसएफ के जवान जो हैं वो काफी सतर्क हैं, चौबीसों घंटे अलर्ट हैं।
कैमरामैन पूर्वी सामंतों के साथ प्रकाश सिन्हा, एबीपी न्यूज़।
तो जी व्यूवर, ये थी वीडियो और आपने देखा कि भारतीय मीडिया हमेशा ढोंग रचाता हुआ नजर आता है, हमेशा ढोंग करता हुआ नजर आता है, ड्रामा करता हुआ नजर आता है। ये बांग्लादेश के साथ लगे बॉर्डर की बात की जा रही है, बीएसएफ खुद स्मगलिंग में मुलव्वस है। इंटरनेशनली रिपोर्टें देख लें आप, भारतीय बीएसएफ खुद स्मगलिंग करवाता है मगरबी बंगाल के अंदर, बांग्लादेश के अंदर। और अब इल्जाम किस पे लगा देते हैं? बांग्लादेश पे, कि बांग्लादेश के लोग स्मगलिंग करते हैं, बांग्लादेश से लोग चीजें यहां से लेकर जाते हैं, यहां देकर जाते हैं। और जो फेंसिंग लगी हुई है, सबसे हैरत की बात है, भारतीय बीएसएफ के जो नौजवान है, जो भारतीय बीएसएफ आर्मी है, क्या वो फीटर पीती है? क्या वो चूसनी चूमती है कि उनको पता ही नहीं चलता? फेंसिंग से 100 मीटर के आगे तक हिंदुस्तान है, फेंसिंग से आगे भी हिंदुस्तान है, वहां पर गेट लगे हुए हैं। भारतीय किसान सुबह जाते हैं, शाम को वापस आते हैं। और जब ये मीडिया वाला सवाल उस गरीब किसान से पूछता है कि यहाँ पे स्मगलिंग होती है, यहाँ पे चीजें आती जाती हैं, तो वो बेचारा घबराया हुआ कहता है हमें तो पता नहीं है, जो करते हैं उनको पता होगा। तो इनको किसानों को क्या पता, करने वाले कौन है? भारतीय बीएसएफ। और क्या ये दिन में करेंगे? क्या ये किसानों की मौजूदगी में करेंगे? अगर बीएसएफ की चौकी होगी वहां पर तो आम इंसान नजर भी नहीं आएगा रात के टाइम पे। लोग तो डरते हैं इनके पास जाने से। और ये मिल मिलाकर भारतीय बीएसएफ जो स्मगलिंग है ये खुद उसकी सरपरस्ती करता है, ये खुद करवाता है। यही वजह है कि बांग्लादेश बीजीबी और बीएसएफ के दरमियान में अक्सर फायरिंग के वाकियात हमें होते हुए नजर आते हैं। जब बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड उन स्मगलिंग करने वालों पे फायरिंग करती है तो आगे से भारतीय बीएसएफ फायरिंग शुरू कर देती है। तो हैरत की बात है। तो ये थी आज की वीडियो। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।